आप जानेंगे कुछ ऐसे अमेजिंग और अविश्वसने जीवों के बारे में जिनें देखकर आप भी ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि वाकई हमारी मदन निचर से बड़ा आर्टिस्ट दुनिया में और कोई नहीं है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं दुनिया की कुछ सबसे विचितर जीवों के बारे में देखने में इंसान की किसी अंधुरूरी मासपेशी जैसे दिखने वाले कीडे प्रोबोसिस वाम या फिर रिबन वाम कहलाते हैं जब ये जीव शान्त होता है तब ये बिल्कुल हानिकारक नहीं लगता लेकिन जैसे ही इस कीडे को किसी चीज से खत्रा महसूस होता है तो अचाना कि ये शान्त और मासून कीडा फिल्मों में दिखने वाले किसी एलियन जीव में बदल जाता है इसके मुँ से निकली ये मासपेशिया बेहद नाटके ढंग से हर उस चीज को जकड़ने लगती हैं जिसे इस जीव को खत्रा महसूस होता है साथ ही जरुरत पढ़ने पर ये कीडा अपने शरीर को बीच में से ही तोड़ लेता है और इसका तूटा हुआ हिससा बड़ी तेजी से फिर से उतना ही बड़ा हो जाता है जितना बड़ा ये जीव वास्तम में होता है ऐसा ये जीव कैसे कर लेता है इसका शोद आज भी जारी है और साइंटिस्ट आज भी इसकी अद्भूत अबिलिटी को समझने की कोशिश कर रहे है अंत्रिक्ष से आए किसी एलिन प्रजाती जैसा ये सुन्दर और अद्भूत जीव दिखने में बहुत आकर्शक और शानदार है इन प्यारे सीसलक्स को देखते ही आपको इने चूने या हाथ लगाने का मन कर सकता है लेकिन ऐसा करना आपके लिए सबसे बड़ी गलती भी साबित हो सकता है क्योंकि समझने में रहने वाले ये सीसलक्स दिखने में बले ही कितने खुबसूरत हो लेकिन वास्तम में ये जीव सीसलक्स की एक बहत जहरीली प्रजाती है जिसके डंक मारे जाने पर आपको असैनिय दर्द, सूजन, खून में थपके बनने जैसी जानलेवा स्थिती का सामना भी करना पड़ सकता है क्योंकि ये जीव समुद्र की तली में रहने वाले कुछ सबसे जहरीले जीवों को अपना भोजर बनाते हैं जिसके कारण इसके डंक बेहा जहरीले और जानलेवा हो जाते हैं हमारी लिस्ट में अगला जानवर है पॉजन डार्ट फ्रॉग जो की दिखने में तो आम मेंडक से बहुत अलग और आकर्शक दिखते हैं लेकिन ये सुन्धरता ऐसी है जिसका आनंद केवल दूर से ही लेना आपके लिए ठीक होगा क्योंकि अगर कोई गलती से भी इस फ्रॉग को छूले तो इंसान का हॉस्पिटल पहुँचना लगबक तै है क्योंकि ये सुन्दर जीव एंफिबियन फैमिली के सबसे विशैले सदस्य में से एक है ये मेंडक नीले, लाल और सुर्क पीले रंगे होते हैं जिस फ्रॉग का रंग जितना ब्राइट होता है वो उतना ही अधिक विशैला होता है और इन्हें महस छूने भर से इनका जहर आसानी से शरीर में अपना प्रभाव दिखाना शुरू कर देता है इस जीव के जहर का सिफ एक ग्राम मात्र, दो हातियों, दसे यार चूहों या बीस इंसान को मारने के लिए काफी है किसी फैंटेसी मुवी में दिखाये जाने वाले जैनवर से मिलता जूलता ये जीव, यो तो किसी जौन ये लीच का ही बड़ा रूप लगता है लेकिन वास्ताव में ये एक मचली है, जो फितरत में लीच या उसके जैसे किसी जीवों को पीछे छोड़ सकती है क्योंकि ये मचली अपने शिकार को कुछ इस तरह मौत के घाट उतारती है, जिसे देखकर आप भी घबरा जाएंगे इसलिए इस लेंपरे फिश को पानी में रहने वाले सबसे कुरूर जीवों का दरजा मिला हुआ है इसके मुँ में अंगिनत नोकिले दात होते हैं जिने ये अपने शिकार के शरीर में गाड़ देते हैं फिर उसके शरीर से तब तक चिपकी रहती हैं जब तक कि ये अपने शिकार का सारा खून ना पी ले और फिर उसके पूरी तरह मनने के बाद उसे धीरे धीरे खा जाती है किसी अन्य मचली से लेकर इनसानों और बड़े जीवों तक को अपना शिकार बनाने से पहले ये फिश एक बार भी नहीं सोचती ये मचली किसी साइको किलर की तरह अपने शिकार को तडपा तडपा कर मारती है आज की वीडियो में बस इतना ही आज के एपिसोड में दिखाए गए अदपुत जीवों में से आपको सबसे विचितर और अनोखा जीव कौन सा लगा आप हमें कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताएं और अगर आपको हमारे चैनल पर अब लोड़िट वीडियो पसंद आ रही है तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके नोटिफिकेशन आइकन को भी जरूर दबाएं आज की वीडियो में बस इतना ही आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए मिस्ट्री एक नए रहसे के साथ तब तक के लिए अलविदा